जय हिंद दोस्तों, गठबंधन की बात छोड़िए, अकेले BJP और congress की सीटें जानिए, क्या अपने दम पर बना पाएंगी सरकार? लोकसभा चुनाव 2024 के नज़दीक आने से राजनीतिक दलों की बेचैनी बढ़ सी गई है। BJP नीत गठबंधन की नज़र एक बार फिर सत्ता पर है। वहीं विपक्षी दलों का इंडिया गठबंधन एकजुट होकर सरकार बनाने की फिराक में है। इस बार परिस्थितियां बदली सी हैं। NDA के कुछ साथी इस बार विपक्षी खेमे में हैं। इस बीच इंडिया गठबंधन बनने के बाद एक सर्वे किया गया, जिसके नतीजे हैरान करने वाले हैं। ये सर्वे अगले साल होने वाले आम चुनाव के लिए लोकसभा सीटों को लेकर किया गया है। सवाल पूछा गया कि आज लोकसभा चुनाव होते हैं तो किसको कितनी सीटें मिल सकती हैं, जिस पर लोगों ने अपना मत दिया। इनमें आए परिणामों के अनुसार देश में एक बार फिर पीएम Modi की अगुवाई वाली NDA की सरकार बन सकती है। BJP गठबंधन को तीसरी बार भी 300 से ज़्यादा सीटें मिलने का अनुमान है, जबकि congress समेत इंडिया गठबंधन बहुमत के आंकड़े से काफ़ी पीछे रह सकती है। ताज़ा सर्वे के मुताबिक BJP की NDA अलायंस को 318 सीटों पर जीत मिलने का अनुमान है। एकजुट विपक्ष की गठबंधन इंडिया की बात करें तो इसे कुल 543 लोकसभा सीटों में से 175 सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं अन्य दलों में दोनों गठबंधन का हिस्सा नहीं है, उन्हें 50 सीटें मिल सकती हैं। अकेले की बात करें तो BJP अपने दम पर भी बहुमत के आंकड़े को पार कर सकती है। सर्वे में BJP को 290 सीटें मिलने का अनुमान है, जबकि देश की सबसे पुरानी congress पार्टी को छाछठ सीटों पर जीत मिलने का अनुमान है। पार्टी को पिछले चुनाव में महज 14 सीटें मिलने से फायदा हो सकता है। लोकसभा चुनाव 2019 के आंकड़े गिनाए तो सर्वे में BJP के नेतृत्व वाले NDA को 35 सीटों का नुकसान होने का अनुमान है। 2019 में NDA ने तीन सौ तिरपन सीटें जीती थी, अकेले BJP को 303 सीटें मिली थी, इस लिहाज से उसे 13 सीटों का घाटा हो रहा है। congress की गठबंधन यूपीए 2019 में इक्यावन सीटें जीती थी। इसकी तुलना अगर इंडिया गठबंधन से करें तो विपक्षी अलायंस को चौरासी सीटों का फायदा हो सकता है। congress को पिछली बार बावन सीटें मिली थी।